मैं हूँ आपके साथ प्रेना तलवार और आप देख रहे हैं First By TV बात कर रहे हैं पतंचली की पतंचली आयरुवेद आज देश की सबसे बड़ी कमपनियों में जुसका नाम शामिल है जो देश की सबसे बड़ी FMCG कमपनियों को बहुत तेजी से टकर दे रहे हैं महज एक दशक पुरानी इस कमपनी ने पशले 80 सालों से भारत में मौचूद हिंदुस्तान यूनिलीवर की नीव को हिला कर रख दिया योग गुरु बावर रामदेव दौरस थापत की गई पतंचली आयरुवेद का कारो बार वित्त वर्ष 10,561 रुपे चारा जो के हिंदुस्तान यूनिलीवर की बिकरी का एक तिहाई है इसकी सबलता के पीछे वैसे तो कई कारण है लेकिन घरेलू चाप बना लेना सबसे बड़ा कारण माना चारा है ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के नुसार पतंचली आयरुवेद के सबसे ज्यादा बिकने वाले प्रॉड़क्स बताए गए लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ जो अचानक पतंचली प्रॉड़क्स की बिकरी में गिरा वटाने लगी ऐसा क्या हुआ कि तेजी से देश में अपनी पहचान बनाने वाली स्वदेशी माल की कमपनी पतंचली आयरुवेद की ठवी धीरे धीरे धूमिल होने लगी है ऐसा ही साधार पर कहा जा रहा है क्योंकि योग गुरु बाबा रामदेव की कमपनी पतंचली आयरुवेट पर अमेरिकी खादे विभाग केस दर्ज कर सकता है इसके अलावा कमपनी पर तीन लाग डॉलर का जिर्माना भी लगा जा सकता है यहां तक कि अमेरिका में कमपनी के दो शर्बत ब्रैंड की बिक्री पर भी रोक लग सकती है दरसल पूरा मामले यह है कि कंपणी के दो शर्बत ब्रैंड पर अमेरिकी स्वास्ते नियामक यूनाइटेड स्टेट फूड और ड्रॉग अड्मिनिस्ट्रेशन ने आहार और आश्रदी संबंदी अलग-अलग दावे पाए हैं और इस बाबत एक रिपोर्ट भी जारी की है अमेरिकी विभाग ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि कंपणी ने जो शर्बत उत्पाद भारत में बेचे जाने के लिए तैयार किये हैं उन पर लगे लेबल पर अतिरिक्त ओश्दिये एवं आहार संबंदी दावे पाए जाहिर है कि अमेरिका के खादे सुरक्ष कानून भारती कानूनों की तुल्ला में ज्यादा हैं तो अब अगर रिपोर्ट के मताबिके पता चलता है कि पतंजली ने अमेरिका में गलत तरीके से उत्पाद बेचे हैं तो USFDA इस उत्पाद की बिक्री को बंद करने के लिए चेतावनी पत्र भी जारी कर सकता है जो पतंजली आयरुवेत के लिए बहुत बड़ा जटका सावित होगा इसके अलावा विभा कंपनी के उक्तुत पात की पूरी खेप की जबती और संग्या अदालत में कंपनी के खिलाफ रोकादेश भी पारत करा सकता है सर्व इतना ही अपने रिपोर्ट में कहा है कि घरेलू और अमेरिकी बाजारों में बेल शर्बत और गुलाब शर्बत और लेबल पर ओशुधिये और आहार संबंदी दावे अलग अलग हैं पतंजली ग्रुप के प्रवक्ता ने पीटी आई के और से इस रिपोर्ट के बावत पूछे के इस सवालों का कोई भी जवाब अप्तिक नहीं दिया है इससे पहले पतंजली के फाउंडर बाबा राम देव को काफी बड़ा जटका लगा था वित वर्ष 2019 बीस में पतंजली की बिक्री में 10 फीसदी की गिरावट देखने के बाद जबकि 2017 में उमीद जताए गई थी कि म घटकर एक्यासी सो करोड पर पहुँच गई है और अब एक और घाटे की खबार पतंजली के लिए कि अमेरिका उन पर कड़ी कानून के तहत कोई न कोई एक्शन ले सकता है फिलाल जासत दीजिए लेकिन इस खबर से जोड़ी हरेक अपडेट कुझानी के लिए लगतार ब